हाँ जी विराटियन कैसे हो? राम राम जी। तो आज तो एकदम मूड में होंगे सारे विराटियन जितने भी होंगे, लेकिन यार रोहित शर्मा का फ़ैन भी थोड़ी ना यार ये होगा। अब देखो रोहित विराट तो हम लोग यहाँ करते रहते हैं पब्लिक में, और यहाँ पे विराट कोहली और रोहित शर्मा ना मस्त गप्पे सप्पे मार रहे होते हैं, नो झगड़ा नो लड़ाई। हम लोग लड़ते रहते हैं तो ये लड़ाई झगड़ा, वैसे तो लड़ाई झगड़ा होता नहीं अब, बट ये सब मत करा करो यार। रोहित रोहित विराट सब एक ही है, वो दोनों एकदम इंडिया का गौरव है। तो टोटली कहने का मतलब कल कल का मैच में थोड़ा रोशनी करते हैं। कल भाई बैटिंग करा बांग्लादेश ने, अच्छे खासे मतलब ठीक ठाक रन बनाया। देखो इस पिच पे तो साढ़े तीन सौ का रन बनना चाहिए, लेकिन चलो टू यार अढ़ाई सौ के पार कैसे कैसे करके लेके गया, दो सौ सत्तर दो सौ अस्सी ऐसे ऐसे चलो बन रहा था रन। मुझे लगा यार कहीं ना कहीं तीन सौ ना कर दे, लेकिन नहीं, चाप दिया। हमारे बॉलर ऐसा है ना, मिडिल मिडिल फेस में शुरू में तो पीटता है पीटता है, झूठ मूठ का बोलता है कि यार पहले पहले का दस ओवर लास्ट का दस ओवर गेम होता है असली। नहीं, इंडिया टीम में अगर खेल रहे हो ना आप, तो आपको पता होना चाहिए इंडिया से अगर आप खेल रहे हो तो बीच में मोमेंटम घुमाता है, जहाँ से कुलदीप आता है, कहीं से कुलदीप ले लेगा विकेट, कहीं से हार्दिक ले लेगा, और फिर चलता ही रहता है। सिराज आ जाता है, अच्छे अच्छे विकेट ले लेता है, जैसे शार्दुल ठाकुर था वैसे आजकल सिराज हो रहा है, जब भी आ रहा है अच्छे खासे मतलब विकेट ले रहा है, अच्छे खासे मतलब बैट्समैन को, तो यही चल रहा है। तो कैसे कैसे करके रन बनाया, ठीक है बांग्लादेश ने, चलो रन तो बना लिया। मैंने सोचा चलो लड़ने वाले स्कोर, वैसे इतना पता है इंडिया का बॉलर आजकल यही सोच के आ रहा है कि देखो मुझे ढाई सौ के अंदर ऑल आउट कर देना है, चाहे चार सौ वाली पिच रहे या पाँच सौ वाली, मैं ऑल आउट मार दूंगा भाई ढाई सौ पे। और आपका बैटर जो है ना रोहित शर्मा इस फॉर्म में चल रहा है, जैसे पगला गया यार, ऐसे मार रहा है ना, मतलब जैसे गुस्सा में मार रहा हो, तो ऐसे मार रहा है। और सौ रन दस ओवर में ही सौ रन कर देते हैं रहा, और डेढ़ सौ रन तो डेढ़ सौ रन तो भाई कोई भी विराट कोहली कोई भी आगे मार लेगा। विराट को भी मज़ा नहीं आता होगा आजकल कि यार क्या यार इतने कम रन में हमें बड़ा रन चाहिए बड़ा, तो यही था। तो फिर आया रोहित शर्मा, कैसे कैसे करके मारा, फिर रोहित शर्मा ने उड़ा उड़ा के, सॉरी कैसे कैसे करके नहीं, रोहित शर्मा उड़ा उड़ा के मारा, फिर रोहित शर्मा भी आउट हो गए। फिर उसके बाद गिल बेचारे वो भी मतलब उन आउट हो गए फिफ्टी करने के बाद। श्रेयस अय्यर फिर अगेन थोड़ा जमा, फिर लग रहा था कि हाँ अच्छा लग रहा है, फिर वो भी आउट हो गया। फिर वहाँ से आया के एल राहुल और विराट कोहली का साझेदारी। तो मतलब विराट कोहली एक समय पे ना ऐसे खेल रहा था ना कि जैसे मतलब मानो चलो सौ के तरफ नहीं जा रहा है। अब सौ क्यों, हम लोग तो ये सोच रहे थे कि यार विराट कोहली का सौ थोड़ी ना होगा यार, अभी इतना ही रन है, कम रन है, वहाँ से सौ होना। फिर के एल राहुल भी तो खेलने के लिए आया आया है, वो भी तो मारेगा ना के एल राहुल। बट के एल राहुल ने लास्ट में पता चला जब पचासी पे था तो के एल राहुल ने खुद बोला कि देखो जी जितना आपका रन है ना उतना जिताने के लिए भी है, तो मैं नहीं भाग रहा, आप ऐसा करो आप शतक बना लो। हम लोग सोच रहे थे कि, और विराट कोहली ने बोला भी कि देखो अगर मैं शतक के तरफ जाऊं तो मैं सब पब्लिक बोलेगा अपने माइंड पर्सनल माइलस्टोन के लिए जा रहा है, पर्सनल खेल रहा है, तो कोहली के एल राहुल बोला कि कोई टेंशन ना लो, उसको मैं झेल लूँगा। वो फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोल ही दिया, झेलने का मतलब यही था कि बोल दिया पब्लिक को, तो पब्लिक भी समझ गया कि देखो विराट कोहली ऐसा नहीं है कि अपने के लिए मैंने बोला था। के एल राहुल ने बोला कि मैंने बोला था कि आप रन बनाओ, मैं इस तरफ सिंगल नहीं लेने वाला हूँ, बैठ रहा हूँ। तो ये था जी पूरा, ऐसा नहीं है कि विराट कोहली खुद निकला भाई आप खड़े रहो मैं अपना सौ बनाऊंगा, तो ऐसा भी नहीं था। विराट कोहली ने अच्छा खेला और अच्छा शतक बनाया भाई, और अंपायर जब साथ था ना तब तो विराट कोहली का शतक आना ही था, है? क्या बोलते हो, वाइट था या नहीं था? तो यही है कि विराट कोहली का 48 लोडिंग मतलब हो गया, अब उनचास होने वाला है सचिन का अगले मैच में। और देखो कितना एग्रेशन था विराट कोहली, अभी एग्रेशन नहीं था इस बीच में, लेकिन इस बीच में ना कल सॉरी कल कुछ ज़्यादा ही एग्रेशन था। पहले शतक मारता था तो आराम से हंसते हंसते मतलब हाथ उठाता था, लेकिन बहुत एग्रेशन था कल का। आ, मैं देखा जब शतक सेलिब्रेट कर रहा था कुछ ज़्यादा ही एग्रेशन था, तो इसका मतलब उसको भी ना पता था कि भाई हमें अड़तालीस पुराना और उनचास कभी भी हो जाएगा, एक तो कभी भी हो जाएगा, तो इसीलिए वो इतना ज़्यादा एग्रेशन था, कुछ ज़्यादा ही, पता नहीं क्यों। तो यही था जी। तो मैच इंडिया ने जीत लिया। अब अगली बारी न्यूजीलैंड का। अब न्यूजीलैंड साला बहुत बड़ा ही गद्दारी करवे थोड़ी, हाँ गद्दारी करवे इंडिया में आके, इस बार हराना है। और वैसे भी इंडिया को बेखौफ खेलना चाहिए न्यूजीलैंड गेम में, है ना, क्योंकि उसे तो कोई फ़र्क पड़ता नहीं हार जीत से, और ना ही न्यूजीलैंड को फ़र्क पड़ेगा। तो कल का मैच में दिखा चढ़ के खेले और मारे, बस जैसे चल रहा है ना वैसे मारे, रोहित शर्मा छोड़े ना, बस पेलना पेलना है भाई। विराट कोहली चाहे कोई भी हो, सब न्यूजीलैंड को बस पेलना है, क्योंकि देखो उसे तो पता है हमें जीतना है या हारने से कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है, तो इंडिया को तो मारना है बस, तो यही होना है। ताकि अब अब चाहे क्वालिफाई में है सेमीफाइनल में है, तो उसको भी वैसे मतलब पेलना है। अभी पेल दोगे कल, सॉरी जो न्यूजीलैंड का मैच है उसमें अगर पेल दोगे ना तो क्वालिफाई में भी सेमीफाइनल में भी आएगा ना न्यूजीलैंड, तो ऐसे ही डर डर के आएगा कि अरे भाई फैंटा लगा रहा है इंडिया, ये इंडिया इंडिया में इंडिया को हराना, एक तो ये भी डिमोटिवेट हो जाएगा। अब देखो दोनों मैच दोनों टीम जीत के जा रहा है, चार मैच इंडिया भी जीत के जा रहा है और न्यूजीलैंड भी कभी हारा नहीं है और इंडिया भी नहीं हारा है। तो इस इस रथ को कौन रोकेगा, या तो इंडिया को रोक देगा या तो न्यूजीलैंड को रोक देगा। तो देखो मेरे हिसाब से न्यूजीलैंड को ही रोक देगा, क्योंकि सबसे बड़ी देखो न्यूजीलैंड तो है टीम, बड़ा टीम है, हार नहीं रहा है, लेकिन यहाँ ना इंडिया में इंडिया को ये है कि अपॉर्चुनिटी है कि वो अपना मतलब देश में खेल रहा है, तो ये बहुत बड़ा फ़ायदा है, प्लस पॉइंट है। बाकी कोई प्लस पॉइंट नहीं है इंडिया का, एक ही प्लस पॉइंट है। हाँ अच्छा खेल रहा है तो भाई अच्छा न्यूजीलैंड भी खेल रहा है, ऐसा नहीं है, अच्छा बॉलिंग है, लेकिन बॉलिंग में इंडिया को थोड़ा दूंगा मैं, थोड़ा है इंडिया का मतलब आगे बॉलिंग में, क्योंकि देश में भी खेल रहा है ये भी, और कुलदीप और हार्दिक भी अच्छा कर रहा है। बुमराह तो पता नहीं क्या खौफ जैसे दौड़ रहा है ना बुमराह, तो सामने वाला बैटर को खौफ हो जा रहा है कि भाई हाँ कोई आ रहा है दौड़ के शेर जैसे, तो ऐसा है बुमराह का। सिराज तो पता नहीं ऐसे डरा डरा के फेंक रहा है ना गेंद, मतलब मतलब इतना जोर जोर से फेंक रहा है सामने वाला डर जाएगा। तो ये है, तो थोड़ा मैं दूंगा, तो यही है। तो चलो आज के वीडियो में इतना है। और अगर मैं बता दूं पॉइंट टेबल, तो पॉइंट टेबल भी बोल देता हूं आपको। अभी दो नंबर पे है इंडिया, एक नंबर पे है न्यूजीलैंड, क्योंकि रन रेट जो है ना, रिक्वायर्ड रन रेट वो थोड़ा कम है, तो तो यही है कि थोड़ा मतलब अगर न्यूजीलैंड के दिन अगर जीत जाए इंडिया न्यूजीलैंड का मैच, उस दिन टॉप पे आ जाएगा और न्यूजीलैंड फिर नीचे आ जाएगा। आज आज देखो फ़िलहाल मैच है ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान का, कैसे क्या होना है उस पर भी थोड़ा रोशनी डाल लेंगे। आ, दोनों को जीतना जीतने का बहुत ज़रूरी है भाई दोनों का मैच। तो देखो ऑस्ट्रेलिया भी जीत के लिए खेलेगा, पाकिस्तान ऑब्वियसली जीत के लिए खेलेगा, लेकिन ऑस्ट्रेलिया भाई अपना वो के लिए खेलेगा यार, एक होता है ना वर्चस्व कि यार मैं ऑस्ट्रेलिया हूँ, उसके लिए भी खेल सकता है, और पाकिस्तान को भी दिखाना भाई मैं इंडिया में जीतना है। तो देखते हैं उस पर भी वीडियो आएगा, तो देखते हैं ना क्या होता है पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के मैच पे। तो चलो आज के वीडियो में इतना है, जब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद यारो, राम राम।